अपने छात्रों पर एक शिक्षक के नैतिक दिशा सूचक प्रभाव की कहानी एक बार की बात है, श्रीम्ती जॉन्सन नाम की एक शिक्षिका थी जो एक ग्रामीन शेत्र के एक छोटे से स्कूल में पढ़ाती थी श्रीम्ती जॉन्सन अपने दयालू हृदय और अपने छात्रों को न केवल अकादमिक विश्यों बलकि जीवन के पाठों को पढ़ाने के लिए उनके समर्पन के लिए जानी जाती थी एक दिन श्रीम्ती जॉन्सन ने देखा कि उनके चात्र एक दूसरे के प्रती बुरा व्यवार कर रहे थे वे एक दूसरे को चिढ़ा रहे थे और धमका रहे थे और इससे कक्षा में बहुत अप्रसन्नता फैलाव हो रहा था श्रीम्ति जॉन्सन जानती थी कि उन्हें अपने च्छात्रों को एक दूसरे के साथ दया और सम्मान के साथ व्यवहार करने के महत्वों समझने में मदद करने के लिए कुछ करना होगा इसलिए उसने अपने चात्रों को सबक सिखाने का फैसला किया वह सेब की एक टोकरी ले आई और उसे कक्षा के सामने रख दिया उसने अपने सभी चात्रों से टोकरी से एक सेब लेने और उस पर मारकर से अपना नाम लिखने को कहा फिर उसने उनसे एक सहपाथी को कमरे में सेब फैकने के लिए कहा पहले तो छात्रों को लगा कि यहाँ एक मज़ेदार खेल है लेकिन फिर श्रीम्ती जॉन्सन ने उन्हें अपने सेब वापस लेने और उन्हें ध्यान से देखने के लिए कहा कमरे के चारों और फैंके जाने से सेब उखर गए और पस्थ हो गए श्रीम्ती जॉन्सन ने तब अपने छात्रों को समझाया कि सेब की तरह जब हम दूसरों के साथ बुरा व्यवहार करती हैं तो हम उन्हें चोट पहुँचाते हैं और सेब की तरह जो नुकसान हुआ है उसकी मरम्मत करना मुश्किल है उन्होंने अपने छात्रों को बोलने या कार्य करने से पहले सोचने और दूसरों के साथ हमेशा दयाख और सम्मान के साथ व्यवहार करने के लिए प्रोच्साहित किया उस दिन से श्रीम्ती जॉन्सन की कक्षा के चात्र एक दूसरे के साथ अधिक दयालुता और समझ के साथ व्यवहार करने लगे उन्होंने दूसरों के साथ सम्मान के साथ व्यवहार करने के महत्व के बारे में एक मुल्यवान सबक सीखा और यह जीवन भर उनके साथ रहा श्रीम्ती जॉन्सन ने अपने चात्रों को जो सबक सिखाया वह दूसरों के साथ व्यवहार करने के बारे में सिर्फ एक सबक से कहीं अधिक था यहां एक सबक था कि कैसे एक अच्छा इंसान बनना है और एक पूर्ण जीवन कैसे जीना है उनके मार्गदर्शन के लिए धन्यवाद, उनके छात्र दयालू और समझदार वयसकों के रूप में बड़े हुए जिनों ने दुनिया में सकारात्मक बदलाव लाया